आज दोस्तों मटर और अंडे की आपको एक ऐसी रेसिपी दिखाता हूँ जो आपने देखी तो कभी नहीं होगी लेकिन एक बार ही जब आप सीख जाओगे ना ये रेसिपी तो बार-बार ऐसे ही बनाओगे तो हेलो दोस्तों मैं हूँ भरत आपका स्वागत है भरत किचिन हिंदी में आप दोस्तों इस रेस्पी में ज़्यादा प्रेपरेशन तो बिल्कुल भी नहीं है लेकिन जितनी प्रेपरेशन है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है और तभी आपकी ग्रेवी सही से बन पाएगी तीन प्याज मैंने लिए है और उनकी रूट्स निकाल दी है रूट निकालने का बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है मैं अभी आपको आगे बताऊंगा फिलाल तीन तमाटर आप लेना और तमाटर की रूट निकालकर उसकी नीचे वाले पार्ट में ऐसे क्रॉस मार दे ना तीनो टमाटर डाल देना दो सुखी लाल मिर्चे दो हरी मिर्चे नमक चीनी काजू भी मैंने यहां पर डाला है और देड़ कप तक मतर वो भी यहीं पर डाल दिये हैं हालेकर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक सिस्टम दिखाता हूँ कि अंडे डालने कैसे हैं द अब ही रेस्पी एकदम सक्सेस्फुल हो पाईगी मैंने अपने बोल में सबसे पहले थोड़ा सा तेल लगा दिया है ताकि अंडे आराम से निकल जाए और मैंने यहां पर इन टोटल पाँच अंडों का इस्तमाल किया है माकसिमम आप छे कर सकते हो और इतना काफी होंगे चार लोगों की फैमिली के हिसाब से इस रेसेपी में यही तो इस रेसपी खास बात है दोस्तों अचाप सीधा ही आपने क्या इसको कड़ाई में रख देना है ने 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 ऐसे नहीं करना दोस्तों आपको यहां पर अंडों में थोड़ा सा फ्लेवर डालना पड़ेगा हो जैसे कि मैंने धनिया डाला है, हरी मिर्चे डाली है, काली मिर्च, नमक इस सब इस टाइम पर डाला है ध्यान रहे दोस्तों आप अंडों में ऐसी कोई चीज जो की मॉइस्चर देगी जैसे की प्याज हो गए या टमाटर हो गए उनका इस्तमाल मत करना क्योंकि उसका टेक गण लगाकर ग्यास ओन करके आपने हापर मीडियम लो फ्लेम पर आराम से पकाना है लगभग 10 से 12 मिनट तक 10 से 12 मिनट में तो उस्तों प्यास टमाटर मतर सब कुछ अच्छे से पक जाएंगे एकदम सॉफ्ट से हो जाएंगे और रही बात अंडे की फूल के बिल्कुल से हो जाएगा यह देखो दोस्ता आप टाइम लाप्स में 12 मिनट बाद मैंने आपर ग्यास बंद कर दी थी और अब देखो आप अंडा कितना अच्छे से फूल चुका है दोस्तों मैंने तो इसको फटा-फट से निकाल कर साइड में रग दिया है ताकि थोड़ा सा सेट हो जाए मैं इसको अराम से निकाल पाऊं और रही बात प्यास टमाटर मटर की तो बहुत अच्छे से पक चुके हैं दोस्तों मैंने आपको बोल था ना कटिंग बहुत इंपोर्टन ह पूरे-पूरे ऐसे आप प्यास लोगे तो अराम से पकड़के आप इसे ही निकाल लोगे मटर से अलग करके इसमें आप थरी मिट्च, लाल मिट्च और काजू भी निकाल लेना कोई दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों अराम से आप पकड़ पाऊगे इन सब चीजों को निक ठंडे हो रहे हैं, तब तक मैं अंडा निकाल देता हूँ, बस आप चाकू से ऐसे एक स्क्रेप कर दे ना साइडों में, और सीधा ही जबा पल्टो गे आपके जो अंडे का केक है, बिल्कुल अराम से निकल जाएगा, अब बस आप इसको अपनी मन पसंद की शेप में काट ल तो टमाटर का आप छिलका निकाल देना, और जो कट मारने का रीजन था न दोस्तो यही था, क्योंकि यह जो छिलका है यह गल्ता ही नहीं है सही से, तो इसका कोई फाइदा नहीं है, आप इसको निकाल देना, अब बस मिक्सर ग्राइंडर में आप भरके लेसुन डालना, अधरग डालना, ग्यास, टमाटर, मिर्चे, काजू, सब कुछ एक साथ डाल कर पीज देना, पानी मट डालना दोस्तो आप इसमें, अगर आपने पानी डाल दिया ना, तो आपको भुनने में बहुत दिक्कत होगी, इसके बस एकदम फाइन पेस बना देना, और सीधा ही चलते हैं इस रेस्पी को ख़तम करने, आपने ग्यास ओन करनी है, और कढ़ाई में आप कोई भी अपनी पसंद का तेल डाल सकते हो, मैंने यहाँ पर सरसो के तेल का इस्तमाल किया है, तेल जैसे ही गरम हो गया था, तो मैंने यहाँ पर जीरा डाल दिया था गरम-गरम तेल में, और फटा-फट सेट जो हमने ग्रेवी पीस कर रखी है उसको ट्रांसर कर दिया है, यहाँ पर बेसिकली आपको अब तब तक भुनना है, जब तक कि सारा पानी गायब नहीं हो जाता, और हाँ अगर मिक्सी में थोड़ा सा भी पेश रह जाता है ना, तो उसको बहुत कम पानी डाल कर निकालना, क्योंकि अगर ज़्यादा पानी हो गया, तो आपको भुनने में बहुत टाइम डख जाएगा, और पानी रेडियूस करना है, तो इसी टाइम पर आप नमक डाल देना, कश्मीरी लाल मिर्ज डाल देना, रंग के लिए धनिया पाउडर डालना भरके, और हल्दी पाउडर इसी टाइम पर डालना दोस्तों, ताकि जो मसाले हैं, वो अच्छे से फूल जाएं, और ग्रेवी में अच्छे से सेट हो जाएं, मैं क्या करता हूँ कि मैं आपर धकन लगाता हूँ, और इसको अराम से पकने देता हूँ, मीडियम लो फ्लेम पर, हाँ लेकिन धकन जब अब लगाओगे, तो बीच बीच में आप इसको स्टर जरूर करना, बहुत जरूरी पॉइंट है, ऐसा इसलिए है दोस्तों, क्योंकि इसमें काजू है, और काजू क्या करता हूँ, वो पैल से चिपकने लग जाता है, तो जब तेल अलग हो जाएगा, तो उस टाइम पर आप यहाँ पर एक बड़ा चमज डालना चिकन मसाला का, या मीट मसाला या कोई भी मसाला जो पसंद आता है आपको, वो आप यहाँ पर डालना, ताकि एक बूस्ट मिले रेसिपी को, और एक दम फ्लेबर फुल बन कर आ और मसाले को थोड़ा भुनने के बाद मैंने आपर सारे मटर डाल दी है, और मटर का पानी मत भूलना दोस्तों, तो देखा न हमने इसमें अलग से पानी भी नहीं डाला है, क्योंकि दोस्तों, जो मटर के साथ पानी है ना, उसमें प्यास का फ्लेबर, टमाटर का फ्लेबर और मिर्चो का फ्लेबर, बहुत फ्लेबरफुल पानी है दोस्तों, तो वही आप डालना यहाँ पर, और एंड में आप डालना एक चमशता गरम मसाला और भर के कसूरी में की, इस सारी चीज से आप अच्छे से मिलाना, और जो हमारे पनीर है, और जो हमने पनीर की शेप मे काटे हैं, वो आप यहाँ पर डाल देना, और पानी डाल कर ग्रेवी को सेट होने देना, पांच मिनिट ले, ताकि अंडे के अंदर तक फ्लेवर जाए, पांच मिनिट बाद दोस्तों, मैंने हाँ पर ग्यास को बंद कर दिया था, और आप खूदी देखो, कितनी अमेजिं सबजी बनी है, आप इसको रोटी, पराठे, चावल किसी के साथ भी खा सकते हो, बहुत ही अच्छा लगता है, जो आप इसको जरूर बना कर देखना, और दोस्तों, मैं आपको सच बता हूँ, मैंने एक रेश्पी बनाई है, जिसमें कि मैंने कच्चे चावलों के ओपर ही